Hello friends, welcome to my YouTube channel live with what you love D Y S decor your home. Photo देखकर आपको अंदाज़ा लग ही गया होगा कि आज हम किस प्लांट के बारे में बात करने वाले हैं। जी हाँ, आज हम बात करेंगे vidhya plant के बारे में, जिसको और नाम से भी जाना जाता है thuja एक इसका नाम है, मयूर पंखी और मोर पंख के नाम से भी जाना जाता है। तो अब हम स्टार्ट करते हैं हमारे vidhya plant की प्लांटिंग। प्लांटिंग करने से पहले आपको जो ज़रूरी चीज़ें चाहिए उसके अंदर है एक पॉट आपको चाहिए, एक सीज़र और मिट्टी जो आपको इसमें डालनी है और उसके अलावा पानी। इन्हीं चीज़ों के साथ हम अपनी प्लांटिंग शुरू करते हैं। तो जो प्लांट मैंने लिया है, सबसे पहले आपको देखना है कि आप एक हेल्दी प्लांट लें जिसकी रूट्स और उसकी लीव्स जली हुई नहीं हो और उसके अंदर कोई दूसरा प्लांट लगा हो तो उसको आप उखाड़ दें। तो हम अब इसकी जो रैपर है पॉलीथीन, उसको कट करते हैं। आपको उसको कट करना है, ध्यान से कट कीजिएगा कि इसकी रूट डैमेज ना हो। अगर थोड़ी बहुत होती है तो उससे कोई दिक्कत नहीं होगी आपको। पॉलीथीन कट करने के बाद हमने हमारा पॉट लिया है। पॉट में आपको जो सबसे ज़रूरी बात ध्यान रखनी है वो ये है कि इसके अंदर ड्रेनेज होल होना चाहिए, जिसको हम इस पत्थर से कवर करेंगे। आप देख सकते हैं मेरे पॉट में ड्रेनेज होल है। ड्रेनेज होल हर पॉट में होना ज़रूरी है ताकि आपके पौधे की अगर आप ओवर वाटरिंग करें तो वो ख़राब ना हो उसकी वजह से, इसलिए ड्रेनेज होल का ज़रूरी होना ज़रूरी होता है। तो मैंने अपना ड्रेनेज होल कवर कर दिया है और मैं इसके अंदर नॉर्मल गार्डन सॉइल यूज़ ले रहा हूँ। आपको भी नॉर्मल गार्डन सॉइल ही यूज़ लेनी है, इसमें कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कुछ यूज़ लेने का ज़रूरत नहीं है। गार्डन सॉइल से मैं अपना जो है तल है जो पॉट का वो कवर कर दिया है मैंने। उसका सरफेस सरफेस कवर करने के बाद हम हमारे जो प्लांट है उसको इसमें लगाते हैं। आपको प्लांट लगाते समय पॉट में ये ध्यान रखना है कि आपके प्लांट की जो मिट्टी है उस पॉट के अंदर दो एक से डेढ़ इंच की जगह रहनी चाहिए ताकि आप उसको पानी दे सकें और जब भी इसको फर्टिलाइज़ करना हो तो आप उसको आसानी से फर्टिलाइज़ भी कर सकें। प्लांट को रखने के बाद आपको उसके आसपास मिट्टी अच्छी तरीके से भर देनी है दबा दबा के, जिससे कि बाद में आपकी मिट्टी का स्तर कम नहीं हो और मिट्टी डालने की ज़रूरत नहीं पड़े। मैं इसकी मिट्टी जो है वो पूरी अच्छी तरीके से भर देता हूँ। आप देख सकते हैं जो मैंने सॉइल यूज़ ली है वो बिल्कुल नॉर्मल गार्डन सॉइल है। प्लांट लगाते समय अभी आपको कोई भी फर्टिलाइज़र इसमें ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। आपको एक बार लगाने के बाद आपको उसको अच्छी तरीके से वाटर करना है, क्योंकि जो मिट्टी है वो पूरी गीली होने में काफ़ी वाटर की ज़रूरत होती है। तब तक आपको उसको वाटरिंग करनी जब तक कि आपके ड्रेनेज होल से पानी बाहर ना आ जाए। तो ये हमने हमारा जो प्लांट है वो प्लांटिंग कर दिया है। आप देख सकते हैं बिल्कुल एकदम शानदार ये प्लांट लग रहा है देखने में।
तो अब हम बात करते हैं कि हमें हमारे vidhya plant की टेकिंग केयर कैसे करनी है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं प्लांट की वाटरिंग के बारे में। आपको इस प्लांट की वाटरिंग दिन में एक बार करनी है और उससे पहले आपको चेक करना है कि प्लांट की मिट्टी गीली है। अगर गीली है तो आपको वाटर नहीं देना है, जब पूरी सूख जाए तो ही आपको इसको वाटरिंग देनी है। अब हम बात करते हैं कि आपके प्लांट को कहाँ रखना है। यह एक indoor plants है, लेकिन इसको तीन से चार घंटे की फुल सनलाइट की ज़रूरत होती है। तो प्लांट को किसी ऐसी जगह रखें जहाँ तीन से चार घंटे की अच्छी सनलाइट आती हो। आप इसको indoor रख सकते हैं। outdoor अगर आप रख रहे हैं तो आपको ध्यान रखना है कि इसको पूरे टाइम फुल सनलाइट नहीं आए, नहीं तो प्लांट के जलने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। आप अपने vidhya plant को बालकनी में रख सकते हैं, अपने मेन डोर के पास जहाँ पार्शियल सनलाइट आती हो वहाँ रख सकते हैं। अब इस प्लांट के बारे में एक एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन, अगर आप बिलीव करते हैं वास्तुशास्त्र और फेंगशुई में, तो ये प्लांट भी लकी प्लांट की सीरीज़ में आता है। उसके लिए आपको सिर्फ करना होगा, इस प्लांट को आपको रखना होगा उत्तर पूर्व दिशा के अंदर, और इस प्लांट को लगाते समय ध्यान रखें कि आपको इसको अपने मेन डोर के पास लगाना है और इस प्लांट को दो प्लांट एक साथ लगाएं। फेंगशुई और वास्तुशास्त्र के अनुसार ये प्लांट आपके घर में वेल्थ एंड प्रॉस्पेरिटी लाता है, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे वीडियो के बारे में आप कमेंट कर सकते हैं कि आपको क्या अच्छा लग रहा है और क्या नहीं। Thank you for watching. Live with what you love.